नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस शॉर्ट सेशन के माध्यम से हम Political Science का एक बड़ा पार्ट क्लियर और कवर करने वाले हैं। इस आज के इस सेशन की अगर मैं बात करूं तो ये बीए थर्ड और सेकेंड ईयर वालों के लिए बिल्कुल महत्वपूर्ण होने वाला, होने वाला है, क्योंकि बीए थर्ड ईयर कुछ यूनिवर्सिटियां बीए थर्ड ईयर में और कुछ यूनिवर्सिटी इसे सेकेंड ईयर में फॉलो करती है, जिसे हम विश्व संविधान या फिर तुलनात्मक विश्व संविधान के नाम से जानते हैं। इस सीरीज के माध्यम से हम विश्व के सभी जो जितने भी प्रमुख देश हैं उन सभी देशों के संविधानों के जितने भी कॉन्सेप्ट हो सकते हैं उन पर चर्चा करने का प्रयास करेंगे। और चूंकि इस सेशन का नाम ही है शॉर्ट सेशन, तो हम इस सेशन में शॉर्ट सीरीज के माध्यम से जो मेन कॉन्सेप्ट है उनको लेकर के आएंगे, जिन्हें हमने डिटेल क्लासेस में कवर नहीं किया है। आइए शुरू करते हैं अपना आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक, और आज के सेशन में हम जानने का प्रयास करेंगे कि ब्रिटेन के संविधान के अंतर्गत या ब्रिटेन की राजनीति के अंतर्गत ब्रिटेन के कानून और परंपरा में क्या अंतर होता है। क्यों चूंकि हमने कई बार सुना है ब्रिटेन का संविधान पढ़ते वक्त कि ब्रिटेन का जो संविधान या ब्रिटेन का जो राज व्यवस्था है या राजनीति है वह ब्रिटेन की परंपरा के अनुसार चलती है। तो क्या परंपरा ही वास्तविक रूप से कानून है, या फिर जो कानून बनाए जाते हैं तो क्या परंपरा और कानून में कोई अंतर नहीं है? तो यह धारणा बिल्कुल गलत होगी। परंपरा और कानून दोनों में कुछ जो समानता है तो कहीं ना कहीं इसमें अंतर भी पाया जाता है, और आज हम उसी अंतर पर डिस्कस करने जा रहे हैं। आगे बढ़े उससे पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा बता दूं दोस्तों, हमारे द्वारा इसी प्लेटफॉर्म पर इस सभी सेशनों की सभी सब्जेक्टों की डिटेल क्लासेस भी ली जा चुकी है। यदि आप इन सभी क्लासेस को फ्री ऑफ कॉस्ट निःशुल्क रूप से पूरे डिटेल में देखना चाहते हैं और उनकी नोट्स भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप अभी इसी वक्त जो है हमारे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। प्लेलिस्ट में जाकर के आप जो है अपने अनुसार, अपने सब्जेक्ट के अनु-, अपने सिलेबस के अनुसार सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं। जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना है वो आप जाकर के पढ़ सकते हैं। वहां पर डिटेल में सेशन भी मिलेगा और नोट्स भी मिल जाएंगे। इस सब के अलावा यदि आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो आप प्र-, प्रज्ञान हिंदी प्लेटफॉर्म को भी फॉलो कर सकते हैं। यूट्यूब का एक अन्य प्लेटफॉर्म है जो हमारे द्वारा ही बनाया गया है, वहां पर हम क्लासेस स्टार्ट कर चुके हैं सभी प्रतियोगी परीक्षाएं, ठीक है ना। चलिए, ये हो चुका आपका प्रमोशन। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास को। सबसे पहले हम बात करेंगे कि कानून और परंपरा में क्या डिफरेंस है, क्योंकि जो हमारा आज का कॉन्सेप्ट है वो यही है कि ब्रिटेन के कानून और परंपरा में डिफरेंस क्या है, एक्चुअल में डिफरेंस क्या है। दोस्तों, जब हम बात करते हैं ब्रिटेन की राजनीति की तो हमें एक बात स्पष्ट रूप से समझ आती है कि ब्रिटेन का जो व्यवहारिक शासन होता है या ब्रिटेन की जो राजनीति होती है उसे परंपराओं के आधार पर संचालित किया जाता है।
परंपराओं का कानून की तरह ही पालन किया जाता है। दैट मीन्स ये कि ब्रिटेन की राजनीति में जो ब्रिटेन की जो परंपराएं हैं, जो सदियों से चली आ रही है, वो परंपराएं अभिसमय और अभिसमय के बाद कानून का रूप धारण कर चुकी है। तो प्रश्न अब ये उठता है, तो क्या ब्रिटेन की जो परंपराएं हैं क्या वही कानून है? तो जी नहीं, जरूरी नहीं है कि सभी परंपराएं कानून बन चुकी हो। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो ये परंपराएं हैं, ये परंपराएं हैं, इनसे देश की राजनीति संचालित होती अवश्य है, लेकिन फिर भी ये कानून नहीं है। अब यदि हमें समझना है कि तो फिर कानून क्या है और ये अभिसमय क्या है, दोस्तों परंपरा से अभिसमय डेवलप होता है। जैसे कि एक आपने सुना ही होगा, जैसे प्रत्येक दुनिया की हर एक समाज में कुछ ना कुछ परंपराएं चली आ रही है, पिछले सदियों से चली आ रही है। तो कोई ऐसी परंपरा जो समाज के अधिकतम भाग के द्वारा उस परंपरा को एक्सेप्ट कर लिया जाए और लंबे समय तक उस परंपरा को फॉलो किया जाए, तो वही परंपरा आगे चल करके उस समाज का एक अभिन्न हिस्सा बन जाती है, वो स्थायी रूप धारण कर लेती है। और वही परंपरा जब स्थायी बन जाती है समाज की, और जब लगता है कि उस परंपरा के बिना समाज संचालित नहीं हो सकती, तो वही परंपरा अभिसमय का रूप धारण कर लेती है। क्लियर है? तो दोस्तों हमें अगर परंपरा और कानून के बीच में अंतर को समझना है, अभिसमय और कानून के बीच यदि हम अंतर समझना चाहते हैं, तो हमें दो आधारों को फॉलो करना होगा, दो आधारों की सहायता लेनी होगी। दो आधारों के माध्यम से हम दोनों के बीच में अंतर को स्पष्ट कर सकते हैं, जिसमें प्रथम है रूप के आधार पर। हम यहां इसमें यह देखेंगे कि अभिसमय और कानून के बीच में रूप के आधार पर किस प्रकार का अंतर पाया जाता है। उसी प्रकार से सेकंड पक्ष के रूप में हम देखेंगे कि निर्माण के आधार पर किस प्रकार का दोनों में अंतर है। आइए एक एक करके इनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं रूप के आधार पर। रूप के आधार पर कानून और परंपरा में या अभिसमय में क्या अंतर होता है। कानून चूंकि लिखित रूप में होते हैं, वहीं परंपराओं को परंपरा या अभिसमय लिखित नहीं होते, बल्कि ये मान्यता पर आधारित होते हैं। क्योंकि परंपराओं, परंपरा जो भी समाज की परंपराएं होती है वो लिखित रूप में नहीं होती दोस्तों, बल्कि पिछले पुराने समय से, प्राचीन समय से निरंतर रूप से समाज में चली आ रही होती है, उन्हें मान्यता के रूप में स्वीकार कर लिया जाता है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि इसका जो प्रथम जो अंतर है वह है कानून लिखित रूप में होता है, जबकि जबकि अभिसमय अलिखित रूप में होता है। तो दोनों में जो ये डिफरेंस है लिखित और अलिखित का, इस अंतर के कारण इन दोनों में एक अंतर और बन जाता है। समझिएगा यहां पर इन दोनों में जो ये अंतर है लिखित और अलिखित का, जो ये इनकी प्रकृति है कि कानून लिखित रूप में होता है और अभिसमय जो होता है वो अलिखित रूप में होते हैं, तो इसके कारण से इन दोनों में एक अन्य अंतर का निर्माण होता है, एक अन्य अंतर और आ जाता है। कौन सा अंतर आ जाता है कि कानून के लिखित होने के कारण इसे हर कोई एक्सेप्ट कर लेता है।
अर्थात कि इसे हर कोई जानता है। जिस समाज के लिए कानून का निर्माण किया गया है, समाज का प्रत्येक व्यक्ति उस कानून से अवगत होता है, अर्थात कि सर्वविदित होते हैं। जबकि अभिसमय ऐसे नहीं होते। अभिसमय या परंपराओं के को जानने के लिए आवश्यकता होती है जागरूक होने की। उस समय के समाज का बड़ा हिस्सा, बड़ा वर्ग उन अभिसमयों से परिचित होना चाहिए। और परिचय कैसे होगा दोस्तों? तो जागरूकता के माध्यम से होगा। क्लियर है? तो एक आधार हमने यहां पर देखा, रूप के आधार पर दोनों में एक विशेष डिफरेंस पाया जाता है। उसी प्रकार से जो अन्य आधार था वो है निर्माण के आधार पर। अब चूंकि इसमें भी एक सामान्य सी चर्चा ये बनती है कि कानून का निर्माण कैसे, भाई कानून का निर्माण तो पेपर, ठीक है ना, पेज और पेपर पर, पेन और पेपर से होता है कानून का निर्माण। किसी संसद के द्वारा निश्चित शब्दों में, निश्चित शब्दों में और निश्चित समय पर कानून का निर्माण होता है। जबकि क्या परंपरा का निर्माण भी किसी संसद के द्वारा होता है, किसी व्यक्ति के द्वारा होता है, लिखित रूप से होता है? नहीं, अलिखित रूप से होता है, ये मान्यता पर आधारित होता है। अभिसमय या परंपरा जो है ये व्यवहार का परिणाम है, व्यवहार का परिणाम है। जब तक विशेष प्रकार का व्यवहार अपनाया जाता है और यह व्यवहार उपयोगी सिद्ध होता है तो कालांतर में अर्थात कि आगे चल करके यह अभिसमय बन जाता है, अभिसमय का रूप धारण कर लेता है, ठीक है ना। और इसी प्रकार से अभिसमय का जो निर्माण होता है ये व्यवहार के माध्यम से होता है, मान्यताओं पर आधारित होता है। दोस्तों इस प्रकार से हमने दोनों डिफरेंस के माध्यम से, दोनों बिंदुओं के माध्यम से कानून और परंपरा अर्थात की अभिसमय में अंतर को समझने का प्रयास किया है। जो भी स्टूडेंट इंग्लिश मीडियम से है वो भी निरा, उनको भी निराश होने की आवश्यकता नहीं है, इंग्लिश में भी कंटेंट अवेलेबल है आप लोगों के लिए। ओके, उम्मीद करता हूं ये शॉर्ट सेशन आप लोगों को पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है दोस्तों तो सेशन को लाइक करके ही जाइए और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर से कर लें। आज से ही मैंने इस शॉर्ट सेशन की शुरुआत की है और अब आज से अब ये आपको हर सब्जेक्ट पर इस प्रकार का शॉर्ट सेशन मिलता रहेगा। मिलेंगे अगले सेशन में, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.